हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब उमीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे तो फ्रेंट्स आज की वीडियो में हम आप से डिसक्स करेंगे 25 फिट पूरा कवर्ण करएंगे और फिन्थ हम आपको बताएंगे अपने इस हाउस प्लान का डिजाइन के बारे में जो कि इसका 3D एलेविशन का डिजाइन होगा तो ये सब आप चाहंगा तो नीचे रीड़ाउं क्लिक करके नोटिफिक्समेल को पेज्ट कर दीजिगा जिससे कि हमारे फिरते एक वीडिव को नोटिफिक्स न अब तक पहुंसता रहे तो चलिए सुरू करते हैं इसका यह जो फ्रेंट है वो फश्का और फ्रेंट है उप्र talk के लेंद्स घाए और यह जो टॉल्ट है रहाई लुआ है तो चलते हैं इसे इसके ग्राउंट फोर समारा ग्राउंटफूर का मैप है वह मैंदट्री वह हमारे 10 फिट्वाइड की मैंदट्री है तो जैसे से हम फ्रेंट्स आगे बढ़ेंगे तो हमें हैं फ्रिया से फैंबने फिर्ट गार्डन हो गा, इससमें hem आपने फस्ट वोक ले जाएंगे इस इस्टे केस्मा फैंट्स हमारा step का विर्थ होगा वहमारा 3-fit-wide का हमारा विर्थ होगा यह फैंट्स हमारा common toilet होगा जिससे family के सभी members विज करेंगा जो कि हमारा four-fit six-inch बाई seven-fit का हमारा common toilet होगा जिसके अंदर हमारा toilet street होगी और हमारा washing अरिया होगा यहां पर फैंट्स हमने एक bedroom दिजन के हुआ जो कि हमारा ten-fit-wide 12-fit का मारा bedroom है जिसमें हमने बैट रखा हुआ है यह हमार टीविस्टेंड है और यहां पर हमने covered डिजन के हुआ है और हमने अपने इस bedroom में यहां एक बिंडो लगा हुआ है जिससे कि हमारे इस bedroom का proper ventilation होता रहेगा और यह हमने यहां पर यह दोर दिया हुआ जो कि में बाहर से भी अपने इस bedroom में आ सकते हैं जैसे इस में आगे वाड़ेंगे तो हमें यहां पर यह living hall मिलेगा जिसे हम ड्राइंग रूम के परपस से भी उच करेंगे जैसे कि हमारा को भी गेस्ट बगर आता है तो अपने गेस्ट के लिए हम बैठा सकते हैं जिसमें हमने आपर यह सोपा रखा हुआ बीचे में टेबल डिजैन के हुआ है यहां पर हमारा फोर सीटर डाइंग टेबल होगा यह फैंट समारा बैडरूम का डिजैन है जो कि मारा 10 फिट वाई जिसको हमने एक टोलेट से अटेज के हुआ है तो यह हमारा टोलेट है और इसी में नहाने का होगा और इसी में हमारी WC होगी यह स्फेंट समारे डक्ट्ट रहेगी जो 흥 Samadhan 6 वां तुलिट से इस सथोट के तो हो रहेगा तो दोर का अंपने हमास्टरूर मा सकते हैं हूआ है जो इस हमें किचिन लिए जो का हुआ है यहां इसको भी हमने प्रापर बास्तू के हूआ है यहां इस फैंट साप किछेंग का भी सामारा एक्शा सामन होता है वह भी हम अपने इस्टूरूम में एड करा के लिए हम यहां से और आप करेंगे इस ऑ्रोंगे हम अपने है डाक्षर रहेगा जो डिजान हमारे grand floor का है वही design हमारा first floor का होगा तो ये friends हमारा map का design है जो कि काफी अच्छा design है और friends यदि आप इसका कोई एक screenshot लेना चाहें तो आप screenshot ले सकते हैं तो अब हम चलते हैं इसके column map की तरफ ये friends इसका column का map है जो कि आप देख सकते हैं इसमें हमने two size के column design की हुए है ये हमारा 9 inch by 12 inch का column है और ये हमारा 9 inch by 9 inch का column है तो ये जो हमारा green color का column है ये हमारा 9 inch by 9 inch का है और ये हमारा pink color का column है ये हमारा 9 inch by 12 inch का column है तो यह जो हमारा pink color column है इसको हमने 7 नाम से tag किया हुआ है और यह जो फ्रेंट से हमारा pink color column है इसके अंदर हमने 8 वार्स डाली हुए है जो कि यह जो सप्सक्र। ओंट से प्रेंट से अंदर हमने 4 बार्स डाली हुई है हमारी शिस्टीनम डाय की यह है यह जो आप इसका भी एक इसक्रिन mówią ले सकते है तो आप चलते हैं इसके 3D एलिवेशन की तरा यह जो की काफी अछा डेजन है जो कि अब देख सकते हैं पूरा ही हमन इसमें modern style में हमने इसको तैयर के हुआ है यहां पर हमारा यह 10 feet wide का man gate है और हमने हम पर ramp से इसकी entry रख हुई है यह हमारी कुछ step की boundary wall का design रहेगा और यहां पर हमारा यह हमने जो बताया था आपको map में यह जो हमने आपको बताया हुआ है यहां पर हमारा कुछ garden बनेगा तो यह जो हमारा एरिया होगा वह हमारा step का एरिया होगा यहां पर अपना planter वज़रा आप लगा सकते हैं और यहां पर friends हमारा यह car parking का एरिया होगा यह हमारा इस तरह से यह अपने फर्स पोर के लिए अप करेगा आप फर्स पोर फ्रेंट्स आप देखेंगे कि हमने यहां पर यह वालकनी का डिजान दिया हुआ जो कि हमारा काफी अच्छा डिजान है और हमने इसमें और इसे यह लिए हम construction करते हैं इसमें friends जो हमारा cost आने वाला है वह हमारा 18-19 रुप्य का cost आने वाला है जो कि हमारा friends इस टेक्चर का cost होगा और यह friends जो हमारा इस टेक्चर का cost होगा यह हमारा finishing के cost और हमारा interior cost से बिल्लकुल अलग होगा मैं आपको हर वीडियो में यही बताता हूँ क्योंकि मेरे पास जो subscriber requirement आती है वो सिर्फ इसी चीज़ के आती है यह जो अपने सर cost बताया है वो हमारा किस चीज़ का cost है तो मैं आपको फिर यह revise करता हूँ हुआ है कि हमारा 18-19,000,000 रपी इसमे कॉस्ट आने वाला है वो सिर्फ सर्ष और सिर्फ हमारे structure cost होगा और structure cost मिस्स कि हमारा इसमें जो हमारी flooring होगी वो इसमें add नहीं होगी हमारा जो pen finish होगा वो हमारे इसमें add नहीं होगा और जो भी हमारा दोर बिंडो होंगे वह वह हमारे इसमें एड नहीं होंगे सिर्फ हमारा जो कोश्ट होगा वह हमारा 1819,00,00,00,00 रॉपए का यह आज का वीडियो होगा तो आपको हमारे वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट वाकस में कमेंट करके जरूर बताना यह यह आप सब्सक्राइब को ना मत बूलिएगा मिलते हैं नेक्ष्ट वीडियो में नेक्ष्ट प्रेंग के साथ तब तक के लिए जैहिन जैभारत